नमस्कार, एक बार फिर से मैं लेके आया हूँ आपके आपके सबके सामने प्राचीन भारत के अध्याय एक का भाग दो। इसमें हम आगे की बात करेंगे। जैसे कि हमने कल के वीडियो में देखा था गंगा और उसकी सहायक नदी यानी कि सोन को एक बार फिर से देखते हैं। यहाँ ये देखिए, ये है, यहाँ पे ये है गंगा नदी, इधर है सोन, और इसके इस क्षेत्र में ये मगध साम्राज्य था। और मगध साम्राज्य बहुत अधिक शक्तिशाली था, जो कि जिन्होंने अपना साम्राज्य का विस्तार काफ़ी दूर दूर तक किया था। अब आगे की अगर बात करें तो हम लोग तो लोग सदैव क्या करते थे कि उपमहाद्वीप के एक हिस्से से दूसरे हिस्से तक यात्रा करते थे। अब बात आती है उपमहाद्वीप की। उपमहाद्वीप किसे कहा कहते हैं? तो उपमहाद्वीप का मतलब है कि पूरा दक्षिण एशिया, जिसमें कि आज का भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, श्रीलंका, अफगानिस्तान, ईरान, चीन, म्यांमार आदि जो भी पड़ोसी देश हैं वो सभी आ जाते हैं। दक्षिण एशिया एक छोटा, दक्षिण एशिया एक महाद्वीप से छोटा है, लेकिन विशालता और बाकी एशिया से समुद्र और पहाड़ियों और पर्वतों से बट बटे होने के कारण इसे उपमहाद्वीप कहा जाता है। अब देखिए, अतः अब देखिए, जब यात्रा लोग करते हैं तो उसके पीछे का कोई ना कोई कारण रहा होगा। तो यहाँ पे भी कोई कारण है, कारण है। पहला कारण है काम की तलाश में, दूसरा कारण है आपदाओं से पीड़ित होके, तीसरा कारण है कि जगह, एक जगह के राजा को हराने के लिए यानी विजय हासिल करने के लिए, चौथा कारण है व्यापार के उद्देश्य से, और पांचवा कारण है आपका धार्मिक गुरु शिक्षा और सलाह देने के लिए जाते थे, और कुछ लोग नए और रोचक स्थानों को खोजने की चाह में भी एक जगह से दूसरी जगह यात्रा करते थे। और जिसके, जिससे लाभ क्या हुआ कि हमारी सांस्कृतिक परंपराओं को समृद्धि मिली, यानी कि हमारी सांस्कृतिक परंपराएं समृद्ध हुई। कई सौ वर्षों से लोग पत्थर को तराशने, संगीत रचने, यहाँ तक कि भोजन बनाने के नए तरीकों के बारे में एक दूसरे के विचारों को अपनाते रहे हैं। अब देश के नाम की अगर बात करें तो अपने देश के लिए हम प्रायः इंडिया तथा भारत जैसे नामों का प्रयोग करते हैं। इंडिया शब्द इंडस से निकला है, जिसे संस्कृत में सिंधु कहा जाता है, यानी कि इंडस का संस्कृत रूपांतरण है सिंधु। और एटलस से अगर आप अपने एटलस में देखें, अगर आपके पास ऐतिहासिक मानचित्रावली हो तो उसमें तो आप इसी नाम, इन दोनों नाम को एज it is ढूंढ पाएंगे। लेकिन अगर आपको करंट एटल, अगर आपके पास करंट एटलस है तो उसमें आपको ये तो सेम नाम से मिल जाएगा, ये एशिया में है, लेकिन यूनान ये आपको मिलेगा यूरोप के मैप में, यूरोप के मानचित्र में मिलेगा। और यूरोप के मानचित्र में इसका नाम है इस समय ग्रीस, ग्रीस के नाम से मिलेगा। तो यहाँ के जो यात्री थे वो सिंधु नदी को हिंदोस या फिर इंदोस कहते थे, और इसके आसपास किनारे में रहने वाले को आसपास की जगह को इन्होंने इंडिया कहा। भरत नाम का प्रयोग भरत के से ही बना है भारत। भरत किन्हें कहा जाता था? जो पूरे के पूरे उत्तर पश्चिम में, भारत के उत्तर पश्चिम में एक समूह रहते थे, उन पूरे समूह को भरत कहा जाता था। भरतों की संतान, भरतों, देखिए भरतों की संतान कहा गया है कहाँ? ऋग्वेद में। ऋग्वेद क्या है? हमारे जो चार वेद हैं उसमें से एक वेद है ऋग्वेद। इसके बारे में हम लोग आगे चर्चा करेंगे। हालांकि आप लोगों ने पढ़ा होगा, लेकिन फिर भी मैं फटाफट के रिवीजन के सीरीज़ में उसको भी बताऊंगा। अतीत के बारे में कैसे जानें? तो अतीत के जानकारी हम कई प्रकार से प्राप्त कर सकते हैं। एक तरीका है कि पुस्तकों को ढूंढना और पढ़ना, और हाथ से लिखी हुई पुस्तक को पांडुलिपि कहा जाता है। पांडुलिपि की अगर बात करें तो इसका अंग्रेजी शब्द जो है वह है मैन्यूस्क्रिप्ट, जो कि मेनू से बना है। मेनू क्या है? लैटिन शब्द है जिसका अर्थ है हाथ से, और स्क्रिप्ट का मतलब होता है लिपि, यानी कि हाथ से लिखी गई लिपियों को पांडुलिपि कही जाती है। ये प्रायः ताड़पत्रों और हिमालय क्षेत्र में एक पेड़ उगता है, भूर्ज नामक पेड़, उससे उसके छाल पे भी लिखा जाता था और उसका एक नमूना आप यहाँ पे देख सकते हो। ये भूर्ज के छाल पे लिखे लिखी गई पांडुलिपि है। आगे की अगर बात करें, इतने वर्षों में इनमें से कई पांडुलिपियों को तो कीड़ों ने खा लिया, लेकिन कुछ ऐसी भी पांडुलिपियां हैं जो आज भी प्रसिद्ध हैं। ये मंदिरों मंदिरों और विहारों, विहारों यानी कि बौद्ध के जो धार्मिक स्थल हैं उन्हें विहार का के नाम से जाना जाता था जाना जाता है। धार्मिक मान्यताओं, अब देखिए बात आती है कि आखिर ये इन पांडुलिपियों से हमें क्या जानकारी मिलती है। तो धार्मिक मान्यताओं की जानकारी मिलती है, व्यवहारों की जानकारी मिलती है, राजाओं के जीवन, औषधियों तथा विज्ञान आदि सभी प्रकार के विषयों की चर्चा इनमें की गई है। इसके अलावा हमारे महाकाव्य, कविताएं कविताएं नाटक भी हैं। इनमें से कई संस्कृत में लिखे हुए मिलते हैं, जबकि अन्य प्राकृत और तमिल में मिलते हैं। संस्कृत में लिखे हुए नाटक जैसे कि उदाहरण के लिए अभिज्ञान शाकुंतलम, रघुवंशम, इस तरह से बहुत सारे संस्कृत में नाटक कालिदास जी के द्वारा लिखी गई है और भी बहुत सारे रचनाएं हुई हैं। लेकिन अगर बात करें तो और अन्य भाषाओं की, तो दक्षिण भारत में तमिल में बहुत सारे महाकाव्य आपको मिल जाएंगे। उत्तर भारत में प्राकृत, तो प्राकृत क्यों? क्योंकि उस समय प्राकृत भाषा का प्रयोग ही आम लोग करते थे। अभिलेख, अब बात आती है अभिलेख। अभिलेख मतलब होता है किसी कठोर सतह पर उत्कीर्णित लेख। किसी अभिलेख का मतलब होता है किसी कठोर सतह पर उत्कीर्णित लेख। ऐसे लेख जो पत्थर अथवा धातु जैसी अपेक्षाकृत कठोर सतहों पर उत्कीर्ण, उत्कीर्ण मतलब उकेरा जाता था, उसे अभिलेख कहा जाता है। कभी-कभी शासक या अन्य लोग अपने आदेशों को इस तरह उत्कीर्ण कराते थे ताकि लोग उन्हें देख सके, पढ़ सके और उनका पालन कर सके। जैसे कि आजकल आप देखते हैं कि जो पोस्टर्स इत्यादि लगाए जाते हैं, तो पोस्टर्स तो टेम्परेरीली होता है, लेकिन यहाँ पे इस समय में ये जो आप देख रहे हैं ये है अभिलेख।
ये अभिलेख है और इसको किया जाता था ताकि वो कुछ समय तक ये रहे और ये जो है ना बारिश इत्यादि में नष्ट ना हो। कुछ अन्य प्रकार के अभिलेख भी मिलते हैं जिनमें राजाओं और रानियों सहित अन्य स्त्री पुरुषों ने भी अपने कार्यों के विवरण गुदवाए थे, यानी उत्कीर्णित करवाए थे। शासक के लड़ाइयों में अर्जित विजयों का लेखा जोखा करते थे। अब देखिए यहाँ पे ये जो आप देख रहे हैं अभिलेख, ये क्या है, लगभग 2250 वर्ष पुराना यह अभिलेख कहाँ पे पाया गया है, अफगानिस्तान के कंधार में पाया गया है। यह अभिलेख अशोक ने लिखा था और इसकी अगर भाषा की बात करें तो इसकी भाषा है यूनानी और अरामेइक में इसमें लिखी गई है। दो भिन्न भिन्न लिपियों तथा भाषाओं में लिखी गई है। आगे अगर बात करें तो इसके अतिरिक्त अन्य कई वस्तुएं अतीत में बनी और प्रयोग में लाई गई। ऐसे वस्तुओं के अध्ययन करने वाले जो पुरातत्व, पुरातत्व मतलब होता है पुरानी, पुराने तत्व, पुरानी वस्तुओं, और पुरानी वस्तुओं के अध्ययन करने वाले व्यक्ति को पुरातत्वविद कहते हैं। पुरातत्वविद पत्थर और ईंट से बनी इमारतों के अवशेष यानी बचे हुए शेष, चित्रों, मूर्तियों का अध्ययन करते हैं। वे औजारों, हथियारों, बर्तनों, आभूषणों और सिक्कों की प्राप्ति के लिए छानबीन तथा खुदाई भी करते हैं। इनमें से कुछ वस्तुएं पत्थर, पक्की मिट्टी तथा कुछ धातु की बनी भी हो सकती हैं। ऐसे तत्व कठोर और जल्दी नष्ट न होने वाले होते हैं। अब देखिए जैसे कि यहाँ पे कुछ उदाहरण आप देख रहे होंगे। ये देखिए, ये है सैंतालीस सौ वर्ष से पुराना है और ये इधर चांदी के ये सिक्के हैं, लगभग पच्चीस सौ वर्ष पुराने सिक्के हैं ये। इसके बाद अगर बात करें तो पुरातत्वविद जानवरों, चिड़ियों, मछलियों और हड्डियाँ, हड्डियाँ भी इनको मिली है। इससे इन्हें ये जानने में मदद मिलती है कि लोग क्या खाते खाते थे। वनस्पतियों के अवशेष बहुत मुश्किल से बच पाते हैं। यदि अन्न के दाने अथवा लकड़ी के टुकड़े जल जाते हैं तो वे जले हुए के रूप में बचे रहते हैं। अब देखो, अब एक जानने वाला एक कारण है कि लोगों को कपड़े के अवशेष मिलते हैं या नहीं, तो कपड़े के अवशेष तो नहीं, लेकिन कुछ इस तरह की चीज़ें मिलती है जिससे कि वो अंदाज़ा लगाते हैं। पांडुलिपियों, अभिलेखों और पुरातत्व से पुरातत्व से ज्ञात जानकारियों के लिए प्रायः इतिहासकार स्रोत शब्द का इस्तेमाल करते हैं। और इतिहासकार कौन होते हैं? तो वे होते हैं जो अतीत का अध्ययन करते हैं और अतीत के बारे में जानकारी साझा करते हैं लोगों के साथ। स्रोत के प्राप्त होते ही अतीत के बारे में पढ़ना बहुत रोचक हो जाता है, क्योंकि इन स्रोतों की सहायता से हम धीरे-धीरे अतीत का पुनर्निर्माण करते जाते हैं। अतः इतिहासकार तथा पुरातत्वविद उन जासूसों की तरह हैं जो इन सभी स्रोतों का प्रयोग सुराग के रूप में कर अतीत को जानने का प्रयास करते हैं।
अतीत की अगर बात करें तो अब एक प्रश्न आता है, अतीत एक या अनेक। क्या तुमने इस पुस्तक के अगर शीर्षक की बात करें तो हमारा अतीत, तो अतीत की अगर बात करें तो हमारा अतीत या अतीत शब्द का यहाँ पे प्रयोग बहुवचन के रूप में किया गया है। ऐसा इस तथ्य, ऐसा इस तथ्य की ओर ध्यान दिलाने के लिए किया गया है कि अलग-अलग समूह के लोगों के लिए इस अतीत के अलग-अलग मायने थे, यानी कि अलग-अलग समूह के लोग इसको अलग-अलग तरीके से लेते थे। जैसे कि उदाहरण के लिए पशुपालकों और कृषकों का जीवन राजाओं और रानियों के जीवन से तथा व्यापारियों का जीवन शिल्पकार यानी कि जो पत्थर पे कारीगरी करते थे उनसे अलग था। व्यापारियों का जीवन अलग था और जो कारीगर इत्यादि होते थे उनका जीवन बिल्कुल ही अलग था। जैसा हम आज भी देखते हैं, उस समय भी देश के अलग-अलग हिस्सों में लोग अलग-अलग व्यवहारों और रीति रिवाजों का पालन करते थे। आज अंडमान, अब जैसे कि आज की अगर बात करें, जैसे कि अंडमान द्वीप के की अगर बात करोगे तो वहाँ पे अभी भी लोग भोजन में मछलियाँ पकड़कर शिकार कर, करके या फल फूल को इकट्ठा करके ही वहाँ से भोजन प्राप्त करते हैं। इसके विपरीत आज हम लोग देख जैसे भोजन इत्यादि के लिए किसान पर निर्भर होते हैं। इसके अतिरिक्त एक अन्य तरह का भेद है। उस समय शासक अपनी विजयों का लेखा जोखा रखते थे। यही कारण है कि उन शासकों तथा उनके द्वारा लड़ी गई लड़ाइयों के बारे में हम काफ़ी कुछ जानते हैं। जबकि शिकारी, मछुआरे, संग्राहक, कृषक और पशुपालक जैसे आम आदमी प्रायः अपने कार्यों का लेखा जोखा नहीं रखते थे। पुरातत्व की सहायता से हमें उनके जीवन को जानने में मदद मिलती है। हालांकि अभी भी इनके बारे में बहुत कुछ जानना शेष है। अब तिथियों के मतलब की अगर बात करें तो तिथियों के मतलब की बात तो हमने पिछली वीडियो में की थी। अब अन्यत्र थोड़ा देख लेते हैं फटाफट क्या है ये। जैसा कि हमने पहले पढ़ा, अभिलेख कठोर सतहों पर उत्कीर्ण करवाए जाते हैं। इनमें से कई अभिलेख सौ सौ वर्ष पूर्व लिखे गए थे। सभी अभिलेखों में लिपियों और भाषाओं का प्रयोग हुआ है। समय के साथ साथ अभिलेखों में प्रयुक्त भाषाओं और लिपियों में बहुत बदलाव आ चुका है। विद्वान यह कैसे जान पाते हैं कि क्या लिखा था? अब ये बात समझने लायक है, सॉरी, अब ये बात समझने लायक है कि कैसे जान पाते हैं कि अज्ञात लिपि का अर्थ निकालने की एक प्रक्रिया। अज्ञात लिपि को जानने की एक प्रसिद्ध कहानी उत्तरी अफ्रीकी देश मिस्र से मिलती है, जो लगभग पाँच हज़ार वर्ष पूर्व यहाँ राजा रानी रहते थे। मिस्र के उत्तरी तट पर रोसेटा नाम का एक कस्बा है। रोसेटा नाम का कस्बा है। यहाँ एक ऐसा उत्कीर्णित पत्थर मिला है जिस पर लेख तीन अलग अलग भाषाओं और लिपियों, तीन अलग अलग भाषा यूनान, यूनानी और मिस्री लिपि के दो प्रकार। कुछ विद्वान यूनानी भाषा पढ़ सकते थे। उन्होंने बताया कि यहाँ राजा और रानियों के नाम एक छोटे से फ्रेम में लिखाए गए हैं। इसे कारतूस कहा जाता है।
इसके बाद विद्वानों ने यूनानी तथा मिस्री संकेतों को अगल बगल रखते हुए मिस्री अक्षरों की समानार्थक ध्वनियों की पहचान की। जैसे कि अगर देखो तो एल अक्षर के लिए शेर, जरा ये देखो, ये देखो एल अक्षर के लिए शेर, और यहाँ पे ये देख रहे हो ए अक्षर के लिए ये पक्षी इस तरीके से बना हुआ है, और ये संकेत ओ के लिए है, यहाँ पे ये देख सकते हो आप। के के लिए त्रिभुजाकार, समकोण त्रिभुज। तो इस तरीके से हमारा ये पहला पाठ समाप्त हुआ। अब थोड़ा इसके उत्तर को अगर देखें प्रश्न को, तो नर्मदा घाटी, नर्मदा घाटी जहाँ पे प्रथम, सॉरी, सॉरी, सिंधु और उसकी सहायक नदियों की अगर बात करें, सिंधु तथा उसकी सहायक नदियों के पास प्रथम नगर की स्थापना हुई थी। गारो पहाड़ियों में आरंभिक कृषि की गई। मगध पहला बड़ा राज्य था और नर्मदा घाटी के आसपास लोग आखेट और संग्रहण करते थे। पांडुलिपि और अभिलेख में एक प्रमुख अंतर क्या है कि पांडुलिपियां प्रायः हाथ से भोजपत्र या फिर ताड़पत्रों पर लिखे जाते थे, जबकि अभिलेख कठोर सतह पर लिखे उत्कीर्ण करवाए जाते थे और इसमें प्रमुख रूप से आदेश दिया जाता था। अब देखो, पुरातत्वविद के द्वारा पाई जाने वाली वस्तुएं बहुत सारी चीज़ें हो सकती है, जैसे हड्डियाँ, मछली के कांटे, हड्डी और कह सकते हो कि पत्थर इत्यादि, औजार। देखो अब यहाँ पे ये आपके समझ से इसका उत्तर देन, देने के लिए ये एनालिटिकल पावर क्या है, इसमें आपको यूज़ करना पड़ेगा। देखिए, साधारण स्त्री और पुरुष की अगर बात करें तो साधारण स्त्री और पुरुष अपने रोज़मर्रा के जीवन में के ज़रूरतों को पूरा करने में लगे रहते थे और उन्हें प्रायः विवरण लिखने का समय नहीं मिलता होगा, या फिर हो सकता है कि वहाँ पे उस समय शिक्षा की कमी भी रही हो, तो इसलिए वो नहीं लिख पाते होंगे। तो अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही। बहुत ही जल्द हम अगले चैप्टर के साथ आप लोगों के सामने फिर से उपस्थित होंगे। अगला चैप्टर है आरंभिक मानव की खोज में। तब तक के लिए have a nice day, take care.